जय माँ भारती। मित्रों, माँ भारती के इतिहास की चौथी कड़ी में आज आप मिल रहे हैं एक महान चक्रवर्ती सम्राट Pushyamitra Shung से। अखंड भारत पर मौर्य साम्राज्य का शासन एक वर्षों तक रहा। जीवन के अंतिम 20 वर्ष सम्राट अशोक ने बौद्ध राजा के रूप में बिताए और बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए जो कुछ भी संभव हो सकता था उसके शासनकाल में उसने किया। राजकोष के मुंह बौद्ध धर्म के प्रसार के लिए खोल दिए गए, स्तूपों, मठों का निर्माण होना शुरू हो गया। क्षत्रियों की टोलियां बौद्ध भिक्षु के रूप में बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार हेतु निकलने लगी। एक दृष्टिकोण से सम्राट अशोक का ये कदम अच्छा था कि भारत का धर्म भारत क्या सुदूर विदेशों में भी जाएगा और भारत का सर गर्व से ऊंचा होगा। परंतु इतने बड़े साम्राज्य और अखंड भारत की सुरक्षा के हिसाब से सम्राट अशोक का यह कदम आत्मघाती था। <clears throat> फिलहाल अशोक की मृत्यु के बाद उसके उत्तराधिकारियों ने सत्ता संभाली, परंतु उनमें वो बात नहीं थी जो सम्राट अशोक में थी। आने वाले सम्राट भी अहिंसा की अफीम खा के बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में लगे रहे। राष्ट्र में अंदर क्या हो रहा है और बाहर क्या हो रहा है इसकी उन्हें तनिक भी फिक्र नहीं थी। आने वाले सम्राटों ने तो अपनी जनता को बौद्ध धर्म स्वीकार करने के लिए मजबूर करना शुरू कर दिया। हर तरफ बौद्ध, बौद्ध और बौद्ध भिक्षु। सनातन धर्म विलुप्त होने के कगार पे पहुंच चुका था लगभग। हवन कुंड शांत हो चुके थे। वेद मंत्रों का उच्चारण यदा कदा ही सुनने को मिलता था और यज्ञ में जो आहुति दी जाती है उससे उठने वाला धुआं दिखना बंद हो चुका था। सबसे बड़ी बात यह थी कि यवन फिर से सक्रिय हो गए थे। वह ये इसी ताक में थे कि मौर्य साम्राज्य कमजोर हो और फिर से वह भारत पर आक्रमण करे, क्योंकि भारत की तरफ सिकंदर के समय से ही वे हमेशा ललचाई नजरों से देखते रहे।
देश की स्थिति वास्तव में बहुत खराब थी। मगध के अधीन जो और राजा थे उनमें असंतोष व्यापक रूप से फैल चुका था। वो इस समर्थन में वे इस समर्थन में नहीं थे कि पूरा ध्यान सम्राट बौद्ध धर्म के विकास में भी दें। खैर, वे भी इसी मौके की तलाश में थे कि मौर्य साम्राज्य के कमजोर होते ही वे स्वयं को स्वतंत्र करा लेंगे। मौर्य वंश का आखिरी शासक बृहद्रथ था, नवा शासक, और इस शासक का सेनापति था Pushyamitra Shung. जन्म से ब्राह्मण पर कर्म से क्षत्रिय था। देशभक्ति कूट कूट के भरी थी, बहुत ही वीर और पराक्रमी योद्धा था। ऐसा नहीं है कि उसने इन खतरों से सम्राट को आगाह न किया हो, परंतु सम्राट की उदासीनता हमेशा बनी रही और चाह के भी Pushyamitra Shung जो जवाब दुश्मनों को देना चाह रहे थे वे नहीं दे पाए। तभी गुप्तचरों की एक विशेष टोली से खबर मिली कि मिरेंडर अपनी सेना लेके यवन से चल चुका है सिंधु की तरफ, उसकी आक्रमण करने की योजना है और उससे पहले ही बहुत से यवन सैनिक हथियारों के साथ बौद्ध भिक्षु के रूप में बौद्ध मठों में छुपे हुए हैं। खबर विश्वसनीय थी। उसने सम्राट को खबर किया और सम्राट से आज्ञा मांगी कि वे आज्ञा दें जिससे कि सिंधु के आसपास के क्षेत्र पर आक्रमण करके राष्ट्र की सुरक्षा को मजबूत किया जा सके। परंतु सम्राट ने यह कह के टाल दिया कि जब समय आएगा तब देखा जाएगा। Pushyamitra Shung का लहू उबाल मार रहा था। उसने एक सेना की टुकड़ी ली और सिंधु की तरफ बढ़ चुका। सिंधु पहुंचकर उसने यवनों पर हमला बोल दिया। बहुत जल्दी ही यवन सैनिकों को मैदान छोड़कर भागना पड़ा और सिंधु के क्षेत्र पर जो कि यवनों का कब्जा हो गया था उसको फिर से Pushyamitra Shung ने अपने कब्जे में लिया और जितने मठ वहां पर थे सबकी सघन तलाशी ली गई। यवन सैनिक जब बौद्ध भिक्षु के रूप में छुपे थे तो उन्होंने उन मठाधीशों को, उन आश्रयदाताओं को यह बता रखा था कि भारत को जीतते हुए वे यवन भी बौद्ध धर्म स्वीकार कर लेंगे। गहन तलाशी में लगभग 300 के ऊपर बौद्ध भिक्षु ऐसे मिले जो कि यवन सैनिक थे और उनके पास हथियार थे।
उनको क्रूरतापूर्वक Pushyamitra Shung ने मृत्युदंड दिया। शत्रु के साथ शत्रु जैसा ही व्यवहार करना चाहिए और वही Pushyamitra Shung ने किया और जो उनके आश्रयदाता थे सबको बंधक बनाकर सम्राट के दरबार में पेश किया। कुछ इतिहासकार इन्हीं कारणों से Pushyamitra Shung को बताते हैं कि वह बौद्ध धर्म का शत्रु था। वो बौद्ध धर्म का शत्रु नहीं था, शत्रुओं का शत्रु था और बौद्ध भिक्षु के भेष में जो यवन सैनिक देश के लिए खतरा बन चुके थे उसका उन्होंने वध किया। सम्राट के पास जब Pushyamitra Shung ने उन सबको हाजिर किया तो सम्राट पहले से ही असंतुष्ट थे Pushyamitra Shung के इस कृत्य से। उन्होंने अपमानित करके Pushyamitra Shung को दरबार से निकाल दिया। पुष्यमित्र चिं-, Pushyamitra Shung की चिंताएं और बढ़ चुकी थीं। एक दिन सम्राट अपने कुछ अंगरक्षकों के साथ उस स्थल पर पहुंच गए जहां के Pushyamitra Shung अपनी सेना की तैयारियों को देख रहा था कि आने वाले समय में कैसे यवनों से और भीतरी राज्यों से राष्ट्र को बचाया जाएगा। कुछ वाद विवाद दोनों में हुआ। अंततः बृहद्रथ ने Pushyamitra Shung पर आक्रमण किया और Pushyamitra Shung ने ना चाहते हुए भी अपनी रक्षा में बृहद्रथ का वध करके मौर्य वंश से सत्ता छीनकर शुंग वंश की स्थापना की। वैसे देखा जाए तो Pushyamitra Shung का यह कृत्य सही नहीं था, परंतु अगर राष्ट्र के दृष्टिकोण से, राष्ट्र की सुरक्षा के दृष्टिकोण से देखा जाए तो सम्राट की उदासीनता के कारण पुष्यमित्र को मजबूरी में यह कदम उठाना पड़ा और उस समय की परिस्थितियों को देखते हुए वो सही भी था। एक सौ पचासी ईसा पूर्व Pushyamitra Shung ने मगध साम्राज्य से सत्ता हथियाकर शुंग वंश की स्थापना की। सबसे पहले तो Pushyamitra Shung ने जिन गणराज्यों में असंतोष की भावना फैल गई थी उनको फिर से एक मजबूत सूत्र में बांधा, एक डोर में बांधा और उनकी समस्त शिकायतों को दूर किया।
बौद्ध धर्म को दी जाने वाली समस्त सहायता बंद कर दी। धीमे धीमे सनातन धर्म अपने गौरव और वैभव की तरफ लौटने लगा। हवन कुंड प्रज्वलित हो उठे और वेद मंत्रों से ब्रह्मांड गूंजने लगा। यज्ञों से उठता हुआ धुआं भारतवर्ष के आकाश पर छा के बादल बनने लगा। बादल से मेघ बनकर फिर से भारत की धरा पर अमृत बरसाने लगा। इसी बीच विदर्भ के शासक यज्ञसेन ने अखंड भारत से विद्रोह करके अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया। यज्ञसेन के विद्रोह को दबाने के लिए Pushyamitra Shung ने अपने पुत्र अग्निमित्र को भेजा। अग्निमित्र बहुत ही कूटनीतिज्ञ, चतुर और पराक्रमी योद्धा था। उसने अपनी सूझबूझ से यज्ञसेन को पराजित किया और विदर्भ को भारत का हिस्सा बनाए रखा। लंबी कहानी है, लंबा युद्ध है। कालिदास रचित मालविका अग्निमित्र में आपको इस युद्ध की बहुत ही व्यापक और विस्तृत जानकारी मिल जाएगी। इसी बीच डिमेट्रियस, जो कि काफी समय से भारत की तरफ ललचाई नजरों से देख रहा था, मौका पाते ही उसने एक बहुत बड़ी सेना लेकर सिंधु की तरफ कूच कर दिया। इसकी सूचना Pushyamitra Shung के गुप्तचरों ने दी। सेनाएं पहले से तैयार थीं और अपने पौत्र वसुमित्र को Pushyamitra Shung ने सिंधु का मोर्चा संभालने के लिए भेजा। वसुमित्र अग्निमित्र का पुत्र था और अपने पिता और अपने दादा की तरीके से ही राष्ट्रभक्त और पराक्रमी था। कुछ ही दिन के युद्ध में डेमेट्रियस ये समझ गया कि वसुमित्र को जीत पाना आसान नहीं है। वसुमित्र की सेना रौद्र रूप लेकर यवनों का संहार करती रही। अंततः वो समय आया कि डेमेट्रियस और यवन सेना को जान बचाकर भागना पड़ा। और जब तक शुंग का शासन अखंड भारत में रहा तब तक फिर यवन सैनिक कभी भी सिंधु पार नहीं कर पाए।
Pushyamitra Shung ने अपनी राजधानी पाटलिपुत्र की जगह अयोध्या को विदिशा को रखा। अयोध्या और विदिशा से जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनके आधार पर यह प्रमाणित होता है कि Pushyamitra Shung ने तीन अश्वमेघ यज्ञ किए। अश्वमेघ यज्ञ आप समझते हैं चक्रवर्ती सम्राट ही करते हैं, राजसूय यज्ञ, अश्वमेघ यज्ञ। और इस अश्वमेघ यज्ञ की मजबूत डोर से समस्त गणराज्यों को एक सूत्र में बांधा और अखंड भारत का निर्माण फिर से किया, उस अखंड भारत का जिसका स्वप्न चाणक्य और चंद्रगुप्त देखा करते थे। हर्षचरित में Pushyamitra Shung का उल्लेख मिलता है। पातंजलि का महाभाष्य Pushyamitra Shung के शासन काल में ही लिखा गया। वायु पुराण और मत्स्य पुराण में भी पुष्यमित्र के बारे में उल्लेखनीय जानकारी मिलती है। ये तो थी इस चक्रवर्ती सम्राट की गौरव गाथा, वीर गाथा। एक विडंबना ये भी थी कि जिस तरीके से Pushyamitra Shung ने अपने राजा बृहद्रथ का वध करके मौर्य साम्राज्य से सत्ता हथियाई थी, उसी तरीके से Shung Samrajya के सातवें राजा देवभूति का वध उनके सेनापति वासुदेव ने किया और शुंग वंश से सत्ता हथिया कर कण्व वंश की स्थापना की। शुंग वंश ने अखंड भारत पर 112 वर्षों तक शासन किया और तिहत्तर ईसा पूर्व से लेकर 30 ईसा पूर्व तक कण्व वंश का शासन रहा, जिसमें चार राजा हुए, लेकिन कोई उतने नामी प्रतापी और चक्रवर्ती नहीं रहे जिसका जिक्र किया जा सके। और अगले हफ्ते हम आपको मिलाएंगे एक ऐसे साम्राज्य से जिसके के शासनकाल में भारतवर्ष की दिशा और दशा ही बदल गई। सातवाहन वंश, सातवाहन साम्राज्य। अगर मेरी ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो फिर आप अपना काम कीजिए, मतलब कि सब्सक्राइब, शेयर, लाइक। और मैं अपना काम करके अगले रविवार को मिलता हूं आपसे। तब तक के लिए जय मां भारती।